प्रिय विद्यार्थियों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि इसके पहले हमने प्राचीन भारतीय गणितज्ञों का गणित के दुनिया में क्या योगदान है, उस श्रृंखला का प्रारंभ अपने अपने इस YouTube वीडियो के माध्यम से किया था। और सबसे पहले हमने श्री ब्रह्मगुप्त जी के बारे में जानकारी हासिल करने की कोशिश की थी। एक बार पुनः मैं उसी श्रृंखला को आगे बढ़ाते हुए आज हम लोग जिस महान भारतीय गणितज्ञ के बारे में जानने की कोशिश करेंगे, उनका नाम Bhaskar वन है। तो आइए सबसे पहले कुछ प्राचीन भारतीय गणितज्ञों का योगदान और गणित में उसका क्या स्थान है इसके ऊपर प्रकाश डालते हुए हम लोग Bhaskar वन के जीवन और उनके बहुमूल्य योगदान के बारे में चर्चा करते हैं। <clears throat> तो जैसा हम सबको पता है कि प्राचीन भारतीय गणितज्ञ गणित की गणितज्ञों के द्वारा गणित की दुनिया में बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान अलग अलग क्षेत्रों में किया गया है। यह एक ऐसी भूमि है जहाँ गणित को हर चीज में हम देखने की कोशिश करते हैं। कोई भी क्षेत्र आज अछूता नहीं है जहाँ हम गणित के बारे में या गणित के प्रयोगों के बारे में या गणित की सहायता से हम अपने उस विषय को और विस्तृत नहीं कर रहे हैं। इसमें कोई संदेह नहीं है कि भारतीय गणितज्ञों द्वारा किए गए जितने भी उत्कृष्ट योगदान के कारण आज गणित का बहुत बड़ा हिस्सा बहुत सारे और विषयों को निरंतर विस्तृत कर रहा है और उसको बड़ा बना रहा है। तो जिस स्तर पर पूरे विश्व के पटल पर भारतीय गणितज्ञों की को सम्मान और उनको मिलना चाहिए, वो शायद उस रूप में आज की स्थिति नहीं है और उनको वो सम्मान शायद नहीं मिला जिसके वे सब अधिकारी थे। तो ये उसी के लिए एक छोटा सा हमारा प्रयास है कि हम सब भारतीय, हमारे सारे विद्यार्थी अपने पूर्वजों के बारे में जो भारतीय गणितज्ञों का जितना बड़ा योगदान था हमारे पूरे आ, समाज के लिए, उसके बारे में अधिक से अधिक जानने की कोशिश करते हैं। यह बहुत ही स्पष्ट है कि यदि कोई नवीन गणितीय विचार उत्पन्न कर सकता है तो वह खगोल विज्ञान की सच्चाइयों को अधिक आसानी से प्रदर्शित कर सकता है, क्योंकि ये कहा जाता है कि ह्यूमन जो हमारी सिविलाइजेशन है, मानव सभ्यता, वो उतना ही पुराना है जितना गणित साहित्य का इतिहास है।
प्राचीन काल से गणित, विज्ञान, इंजीनियरिंग और दर्शन में प्रगति के लिए मौलिक विज्ञान रहा है। तो यह साधारण जो हमारे जो प्राचीन भारतीय गणितज्ञ थे वो अपनी रोज डेली रोजमर्रा के जीवन में जो यूज होने वाली चीज़ें थी, जो कठिनाइयाँ थीं, उसको केवल दूर करने के लिए उन्होंने बहुत सारे ऐसे गणितीय चीज़ों का आविष्कार किया जो उनके डे टू डे लाइफ में काम आता था। भारतीय अगर आप पौराणिक कथाओं के ऊपर विचार करें तो ये पाते हैं कि हमारी जो पौराणिक कथाएं थी और विज्ञान का आज बहुत घनिष्ठ संबंध है और मेरे दृष्टिकोण से दोनों को एक साथ फिर से हम सबको देखना होगा। आज हम एक महान प्राचीन भारतीय गणितज्ञ भास्करा वन के बारे में कुछ जानने की कोशिश करते हैं। भास्कर वन के बारे में हमारे पास जो ग्रंथ हैं, जो हमारे साइंटिफिक लिटरेचर्स हैं, उसमें बहुत कम जानकारी उपलब्ध है। वह सातवीं शताब्दी के गणितज्ञ और खगोल शास्त्री थे जिन्होंने शून्य के लिए एक वृत्त के साथ जो इंडियन जो डेसिमल सिस्टम है, जो हमारा दशमलव प्रणाली में आ, कैसे हम पोजिशनल रिप्रेजेंटेशन करते हैं नंबर का, वह ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने सबसे पहले पोजिशनल रिप्रेजेंटेशन के बारे में हमारे सबको बताया। Bhaskar वन वह व्यक्ति थे जिन्होंने आर्यभट्ट के काम पर अपनी टिप्पणी में साइन फंक्शन का एक अनूठा और उल्लेखनीय तर्कसंगत अनुमान दिया था। तो ये एक कह सकते हैं कि उस समय भास्कर वन और ब्रह्मगुप्त दोनों दोनों आर्यभट्ट के जो स्कूल ऑफ थॉट था उसके पहले ऐसे विद्यार्थी थे जिन्होंने उन सारे विषयों पर अपने तर्क दिए जो उस समय की के लिए एक महान खोज थी और उसके ऊपर अपना इन्होंने दृष्टिकोण नियमित रूप से दिया। कई गणितज्ञ ये भी मानते हैं कि वह जो भास्करा वन थे वह असमाका के एक स्कूल में पठन पाठन के काम में संलग्नित थे और काम कर रहे थे जो शायद आंध्र प्रदेश के निजामाबाद जिले में था। जबकि दूसरी एक विचारधारा है जो यह मानती है कि उनका जन्म महाराष्ट्र के परभणी जिले के बोरी नामक स्थान पर हुआ था, लेकिन बाद में और सारे वैज्ञानिकों ने एक ज़्यादा विकसित आइडिया उनके कुछ और रिसर्च करके उनके जन्म के बारे में दिया और यह संदर्भित किया और यह मान भी लिया गया कि ये भास्कर का जन्म सौराष्ट्र में हुआ था और बाद में वे अस्माका चले गए थे। तो ये बाद में लोगों ने निष्कर्ष निकाला कि ये बात भी सही है कि वो अस्माका में गए थे, लेकिन उनका जो जन्म था वो सौराष्ट्र में हुआ था। उनके पिता एक कॉस्मोलॉजिस्ट थे और उनकी प्रारंभिक शिक्षा उनके फादर के द्वारा ही हुई थी। ऐसा भी माना जाता है कि उनके पिता ने उनको जो कॉस्मोलॉजी का जो बेसिक प्रिंसिपल थे और जो उसकी गणनाएँ थीं, वो सबसे पहले उनके पिताजी ने ही उनको सिखाया था। जैसा पहले बताया गया कि Bhaskar प्रथम को आर्यभट्ट का अनुयायी माना जाता है और उन्हें आर्यभट्ट के खगोलीय विद्यालय को सबसे महत्वपूर्ण एक जीनियस, एक ऐसे छात्र के रूप में जाना जाता है जो उस समय के जितने भी विकसित इनके सिद्धांत थे उनके ऊपर अपने अपने योगदान को, अपनी विचारधारा को, अपने रिसर्च को ज़रूर ही वो बताने का कार्य कर रहे थे। अगर आप इनके कार्यों के लिए अगर उनके जो योगदान था, महत्वपूर्ण योगदान था Bhaskar, भास्करा वन का, अगर उसको देखने की कोशिश करें तो ये इस तरह से है कि आर्यभट्ट की कृतियों पर उन्होंने निम्नलिखित तीन ग्रंथ लिखे, जिसमें उन्होंने बहुत विस्तृत रूप से उसके बारे में बताया। पहला जो उस समय था उनका ग्रंथ वो था महाभास्करिया, जो Bhaskar की महान पुस्तक बाद में जाकर के ये घोषित हुई। और दूसरा है लघु भास्करिया, यानी एक उसी का लघु भास्करिया मीन्स इनकी छोटी पुस्तक, और महाभास्करिया मीन्स जो बड़ी पुस्तक। और फिर उस, उन्होंने छह सौ उनतीस ईस्वी में आर्यभट्टीय भाषा ग्रंथ क्या को भी लिखा और उनके द्वारा आर्यभट्ट के कार्यों को काफ़ी रिफॉर्म किया गया था। जैसे शून्य का जो पोजीशन है, पोजिशनल अर्थमेटिक है, या जो अप्रोक्सीमेशन है साइन और उसके बाद कोसाइंस का, तो ये सब भास्करा वन के द्वारा किया गया। जो फ्रैक्शंस का भी बहुत ज़्यादा उन्होंने स्टडी किया और उनका और इनको जित जो आर्यभट्ट जी के कुछ सिद्धांत थे उस पर जैसा हमने पहले भी बताया कि भास्करा वन और ब्रह्मगुप्त दोनों ने इसको बहुत ही डिटेल में स्टडी किया और अपने सिद्धांत और अपने थॉट पूरी दुनिया को दिया। संस्कृत में वैज्ञानिक योगदान में ब्राह्मी अंकों का उपयोग करने वाले भास्करा प्रथम व्यक्ति थे और इसके अलावा उन्होंने सबसे महत्वपूर्ण जो उनके गणितीय योगदान जैसा पहले बताया गया कि वो केवल पोजिशनल जो रिप्रेजेंटेशन ऑफ पोजिशनल नंबर्स था नंबर थियरी का, वह दिया। लगभग 500 साल पहले भारतीय खगोलविदों को उनके इस योगदान की वजह से ही जो हमारे कॉस्मोलॉजिस्ट थे भारतीय, उनको सबसे पहले स्थिति लेखन के बारे में जो पोजिशनल रिप्रेजेंटेशन था उसके बारे में सबसे पहले पता था। और संख्याएँ अंकों, हालांकि उस समय लोगों लोग उसको नंबर सिस्टम जो डिजिटल वे में जो आज हम जानते हैं, जैसे 123 है, 321 है, 1931 है, उस तरह से तो नहीं, लेकिन सब प्रतीकों में लिखते थे। तो उस समय लोगों ने जब स्टार्ट किया इसको तो पर सबसे पहले सिंबल्स में लिखते थे, लेकिन वो पोजिशनल नोशन जो रिप्रेजेंटेशन था उसका क्रेडिट Bhaskar भास्करा वन को ही जाता है। भास्करा वन ने पहले ही इस दावे से निप, निपटा कि यदि पी एक कोई भी अभाज्य संख्या है तो one plus factorial P minus one P से जो है वो डिविजिबल होगा। तो जिसको बाद में हम लोग इसको विल्सन थियरम के नाम से भी नंबर थियरी में जानते हैं। भास्करा वन और फिर भास्करा टू, जो भारतीय अंतरिक्ष जो इसरो है हमारा अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन है, उन्होंने इनको याद करने के लिए बाद में हम लोग किसी दिन भास्करा टू के बारे में भी पढ़ेंगे, तो उनको याद में हमारी सरकार ने, हमारे अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन ने दो उपग्रह बनाया और जिसमें पहला निम्न कक्षा पृथ्वी अवलोकन उपग्रह बनाया। दोनों उपग्रहों ने टेलीमेट्री, समुद्र विज्ञान और जल जल विज्ञान पर डेटा एकत्रित करते हैं। भास्करा वन और ब्रह्मगुप्त को सबसे प्रसिद्ध भारतीय।